तो देश के बजट पर मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री का क्या कुछ कहना है, सीधे बात करते हैं मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा जी से। सर, बजट पे आपकी प्रतिक्रिया।
देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी को और देश के प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री जी को हम बधाई देना चाहेंगे और धन्यवाद देना चाहेंगे। जो बजट 2022 प्रस्तुत किया है वो स्वागत योग्य बजट है। जन भावनाओं का सम्मान करते हुए यह बजट प्रस्तुत हुआ है और सभी वर्गों का विशेष तौर से ध्यान रखा गया है, किसानों का, महिलाओं का, नौजवानों का, और 60 लाख नई नौकरियां देने का सृजन किया है, सृजित करने का जो इसमें प्रस्ताव रखा है ये वास्तव में स्वागत योग्य है। देश की रक्षा का भी बजट प्रतिशत 25% बढ़ाया और भी अनेक काम इसमें लिए हैं, शिक्षा के क्षेत्र में लिए हैं, चिकित्सा के क्षेत्र में लिए हैं, कृषि से संबंधित इसमें विषय आए हैं और विशेष तौर से मध्य प्रदेश में बेतवा कैन जो योजना है उसके लिए चौवालीस हज़ार करोड़ रुपए का जो प्रावधान रखा है, इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार की ओर से भी हम उनको बधाई देना चाहते हैं। ऐसे अनेक काम देश के हित में और जनहित का बजट है ये।
सर, जो अपेक्षा आपने की थी, जो चर्चाएं आपकी हुई थी, उससे आप कितने संतुष्ट हैं?
इस बजट से पूरी तरह से हम संतुष्ट हैं। बजट बहुत अच्छा आया और जनहित का बजट है, जनता के हित का बजट है। कोई भार, कोई वजन जनता के माथे पर नहीं आया है।
आप भी लगातार मध्य प्रदेश का बजट की तैयारियों में जुटे हुए हैं। केंद्रीय बजट आने के बाद उसमें क्या कुछ और बेहतर करने के आपको सुझाव मिल गए हैं? अब आप कौन सी ऐसी चीज़ें जो इंट्रोड्यूस करने जा रहे हैं?
अधोसंरचना के क्षेत्र में हम ज़्यादा सोच रहे हैं कि जो केंद्र सरकार ने भी जो प्रावधान रखे हैं वो बहुत अच्छे रखे हैं और बहुत सारी विषय, बहुत सारे विषय ऐसे हैं जिन पर हम मध्य प्रदेश सरकार का जो बजट प्रस्तुत करेंगे हम विचार करेंगे उस पर।
सर, पेट्रोल और डीजल के उसमें कुछ राहत मिल सकती है आम जनता को?
अभी इस पर कोई विचार नहीं हुआ है।
बहुत बहुत शुक्रिया जगदीश देवड़ा जी। सीधे तौर पर केंद्रीय बजट को बहुत ही जनहित का बता रहे हैं और कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश का भी जो बजट आने वाले दिनों में आएगा वो भी जनता के हित का होगा और बजट कहीं ना कहीं तरक्की के रास्ते को और प्रबल करेगा। कैमरामैन आनंद और विदुर के साथ आशुतोष, INDIAFIRSTNEWS, भोपाल।